हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स वन में यूनिट नंबर टू का लेक्चर नंबर थ्री है और आज हम स्टार्ट करेंगे Leibniz Theorem. तो Leibniz Theorem के हमारे दो लेक्चर होंगे, तो आज के लेक्चर में कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इससे अगले लेक्चर में भी Leibniz Theorem के ही क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। चलिए, तो Leibniz Theorem को कब यूज करते हैं पहले हमें ये पता होना चाहिए। तो देखिए, इससे पहले जो दो लेक्चर हमारे हुए उसमें हमने सक्सेसिव डिफरेंशिएशन सीखा है, ठीक है ना। यहाँ पर भी सक्सेसिव डिफरेंशिएशन ही है। कब करना है डिफरेंशिएशन? देखिए, अगर आपके पास दो फंक्शन है और दोनों फंक्शन मल्टीप्लीकेशन में है और हमें उनको एन टाइम्स डिफरेंशिएट करना है, तब हम यूज करेंगे Leibniz Theorem. जैसे इफ, देखिए कंडीशन क्या है कि if y equal to, मान लेते हैं कि हमारे पास if y equal to u into v, u into v, where u and v, ध्यान देना, where u and v are the function of x, यानी कि u और v दोनों के दोनों किसके फंक्शन है, x के फंक्शन है। और हम ये चाहते हैं कि हम इस दोनों का, इन दोनों को n times differentiate कर दें, यानी कि हमें कैलकुलेट करना है yn। क्या कैलकुलेट करना है? yn। तो देखिए yn कैसे कैलकुलेट होगा? तो देखिए yn को कैलकुलेट करने के लिए, yn को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास डायरेक्टली Leibniz Theorem है। मतलब हम Leibniz Theorem से डायरेक्टली yn को फाइंड आउट कर सकते हैं अगर हमारे पास दो फंक्शन प्रोडक्ट में है। देखिए अगर आप ध्यान दें तो अगर हमारे पास दो फंक्शन प्रोडक्ट में होते थे, दो फंक्शन अगर हमारे पास प्रोडक्ट में होते थे और हमें एक ही बार डिफरेंशिएट करना होता था तो हम इसमें प्रोडक्ट रूल अप्लाई कर देते थे, है ना। भाई d y by d x is equal to पहले को छोड़ते थे दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस दूसरे को छोड़ते थे और पहले का डिफरेंशिएशन, है ना। तो यहां पर लेकिन ये जो मेथड है ये तब तक तो ठीक है अगर हमें एक या दो बार डिफरेंशिएट करना है, लेकिन अगर एन टाइम्स डिफरेंशिएट करना हो तो ये मेथड बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो इसी को, इसी मेथड को, इसी मेथड को अगर हमें एन टाइम्स डिफरेंशिएशन में लगाना हो, अगर हमें फंक्शन को एन टाइम्स डिफरेंशिएट करना है तो उसके लिए ही Leibniz Theorem है। Leibniz Theorem से हम डायरेक्टली एक स्टेप, हमारे पास एक थ्योरम है, इस थ्योरम को अप्लाई करके हम डायरेक्टली कोई भी फंक्शन जो मल्टीप्लीकेशन में है दो, उनका एन टाइम्स डिफरेंशिएट उनको कर सकते हैं। चलिए तो देखते हैं स्टेटमेंट क्या है, ध्यान दीजिए। स्टेटमेंट है N C zero, N C zero. अब एन सी जीरो क्या है? कॉम्बिनेशन है। आप लोगों ने मैथमेटिक्स में कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन पढ़ा होगा, तो ये कॉम्बिनेशन का ही एन सी जीरो है, है ना। तो अभी इसकी वैल्यूज मैं आपको अभी बता दूंगा। तो एन सी जीरो, देखिए N C zero U N, U N क्या है?
Nth derivative of function u। देखिए यहाँ पर दो फंक्शन है u और v। Un का मतलब है nth derivative of u into v। V क्या है यहाँ पर? दूसरा वाला फंक्शन, यानी कि पहले फंक्शन का nth derivative, दूसरा फंक्शन ऐसे ही लिखा है, ठीक। आगे प्लस, ये पहली टर्म हो गई हमारी, ध्यान दीजिएगा ये फर्स्ट टर्म है हमारी। सेकंड टर्म देखिए क्या है, एन सी वन, अब ये बढ़ता चला जाएगा, एन सी जीरो था, अब यहाँ एन सी वन आ गया, यू एन माइनस वन। देखिए यहाँ nth derivative था, यहाँ एन माइनस वन डेरिवेटिव है, मतलब डेरिवेटिव एक कम हो गया, एक डेरिवेटिव कम हो गया। And v one, v one का मतलब है यहाँ पर जो फंक्शन v है इसको एक बार डिफ्रेंशिएट कर दिया हमने, we one का मतलब है एक बार डिफ्रेंशिएशन, प्लस तीसरा N C two, N C two U N minus two. देखिए N C two U N minus two का मतलब है हमने u को डिफ्रेंशिएट किया है एन माइनस टू टाइम्स। देखिए अब यहां पर ध्यान दें, यहां पर u का डिफ्रेंशिएशन n टाइम्स है, यहां पर एक बार कम हो गया एन माइनस वन टाइम्स है, एक बार और कम हो गया एन माइनस टू टाइम्स है। अगर v की बात करें तो पहले वाले में v का डिफ्रेंशिएशन नहीं है, v को आपको ऐसे ही लिखना है जैसे आपको गिवन है, फिर एक बार डिफ्रेंशिएट करके लिखना है, फिर दो बार डिफ्रेंशिएट करके लिखना है v2, उसके बाद प्लस, अब सीधे लास्ट में चलेंगे तो डैश डैश करके सीधे लास्ट टर्म लिखेंगे, और लास्ट टर्म देखिए क्या होगी, N C N, N C N, ठीक है, एन सी एन यू, अब केवल यू आएगा, ठीक है। देखिए फर्स्ट वाले में केवल v आया था, लास्ट वाली टर्म में केवल u आएगा, और v होगा n टाइम्स डिफरेंशिएट, v होगा n times differentiate. This is the Leibniz theorem. ये है हमारे पास Leibniz Theorem. तो आपको इन टर्म्स का ध्यान रखना है। देखिए पहली term N C zero U N V, second term N C one U N minus one V one, third term और लास्ट टर्म, ठीक। तो आपको किसी भी फंक्शन का अगर nth डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है, ठीक है, जब वो फंक्शन प्रोडक्ट में है तो हम इस थ्योरम का डायरेक्टली यूज करेंगे, ठीक है। दूसरी चीज यहां पर जो N C zero, N C one, N C two, N C N है, इनकी वैल्यूज क्या होंगी, ठीक। देखिए तो हमारे पास कॉम्बिनेशन का देखिए फॉर्मूला देखिए पहले, where, where N C R is equal to, देखिए एनसीआर का formula combination, permutation combination topic में आता है। एनसीआर का फॉर्मूला होता है n factorial divided by r factorial into n minus r factorial. ये फॉर्मूला होता है एनसीआर का, एनसीआर का।
अब आगे जरा ध्यान दें, और ये एनसीआर का फॉर्मूला है, लेकिन हमें यहाँ पर अगर आप देखें मैक्सिमम क्वेश्चंस में आपको क्या चीज रिक्वायरमेंट होगी, आपको एनसी जीरो की वैल्यू पता होनी चाहिए, एनसी वन की वैल्यू पता होनी चाहिए, एनसी टू की वैल्यू पता होनी चाहिए और एनसीएन की वैल्यू पता होनी चाहिए, ठीक है ना। एक तरीका तो ये है कि इस फॉर्मूले में आप निकाल सकते हैं सारी चीजें, ठीक। दूसरा ये कि अगर आप ध्यान दीजिए यहाँ पर, यहाँ पर आप ध्यान दीजिए एनसी जीरो की वैल्यू क्या आएगी। देखिए एनसी जीरो अगर आप फाइंड आउट करेंगे तो ये वैल्यू वन आएगी। आप कैलकुलेट करके देख लीजिए, इस फॉर्मूले में रखिए n factorial upon zero factorial, zero factorial होता है वन। चलिए मैं एक वैल्यू आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूं। एन सी जीरो देखिए क्या आएगी, n factorial divided by r factorial, r की जगह यहां जीरो है तो जीरो फैक्टोरियल और n minus r, n minus zero factorial ये आएगा। इसको मैं सिंप्लीफाई करूं तो n factorial upon zero factorial one होता है, one into n minus zero n ही आएगा, तो एन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कट गया, वैल्यू आ गई वन। तो इस तरह से एन सी जीरो की वैल्यू वन आती है, जीरो फैक्टोरियल हमेशा वन होता है, तो यहां से एन सी जीरो वन आ गया। उसके बाद एन सी जीरो वन आ गया। आगे देखें एन सी जीरो के बाद N C one, N C one की रिक्वायरमेंट होगी हमें, इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो एन के इक्वल आएगा। एन सी वन किसके इक्वल आएगा, एन के इक्वल आएगा, ठीक। आगे देखें N C one, N C two, N C two, देखिए एन सी टू आएगा आपका n into n minus one divided by two. तो आपको बार बार कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा अगर आप इनको याद रखेंगे। N C zero one, N C one n, N C two n into n minus one upon two, ठीक। और लास्ट में हमारे पास N C N, N C N, तो देखो एन सी एन कितना आएगा, एन सी एन अगेन वन आएगा। तो बहुत ही आसान है, N C zero one, N C one n, N C two, N C N. ये वैल्यू अगर आप याद रखेंगे तो आपको बार-बार कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। हालांकि कैलकुलेटर से भी ये वैल्यू आपको मिल जाएंगी, लेकिन आप डायरेक्टली याद रखें, जल्दी क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए, तो ये हमारी Leibniz Theorem है। इस Leibniz Theorem का यूज करके अब हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। क्वेश्चंस को क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक। हाँ, एक देखिए बहुत सिंपल है, थ्योरम बहुत सिंपल है, एक बार और ध्यान दीजिए। देखिए क्या होगा, एन सी जीरो, देखिए ये तो बढ़ता जाएगा, N C zero, N C one, N C two, N C N तक जाएगा। यू, पहले में यू को एन टाइम्स डिफ्रेंशिएट करना है, n derivative of u, n minus one times differentiate करना है, एन माइनस टू, यानी कि यू का डिफ्रेंशिएशन कम होता जा रहा है और वी का डिफ्रेंशिएशन बढ़ता जा रहा है। इसी चीज को, इसी मेथड को अब हम अप्लाई करते हैं क्वेश्चन में और अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए Leibniz Theorem है ना, Leibniz Theorem most important topic है यूनिट टू का, और आप अगर यहां से देखेंगे तो AKTU में एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट टेन मार्क्स में या जो भी हाईएस्ट मार्क्स आएगा इस बार सेवन मार्क्स या टेन मार्क्स उसमें आपको मिलेगा। चलिए तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Y इक्वल टू, आपको देखिए गिवन क्या है, आपको गिवन है y equal to e की पावर टेन इनवर्स एक्स, और आपको प्रूफ करना है। देखिए ये प्रूफ है, तो प्रूफ को देख के घबराना नहीं है कि इतना बड़ा प्रूफ कैसे करेंगे, सिंपल है, ठीक। आप केवल मेथड जो हमारी थ्योरम है उसके अकॉर्डिंग आपको आगे बढ़ना है। तो प्रूफ देखिए बड़ा होगा क्योंकि थ्योरम भी देखें आप, थ्योरम भी उसमें भी हमारे पास काफी सारी टर्म है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन कहां से स्टार्ट होगा? देखिए क्वेश्चन हमारा है y इक्वल टू ई की power tan inverse x, y equal to e की पावर tan इनवर्स x, ठीक, ये हमारा क्वेश्चन है। चलिए अब यहां पर हमें देखिए, यहां पर पहले इसका मीनिंग समझिए। यहां पर जो ये लिखा है y n प्लस टू, इसका क्या मतलब है, y n प्लस वन का क्या मतलब है और y n का क्या मतलब है। देखिए y n का इधर से स्टार्ट करते हैं, y n का मतलब है nth order derivative of y, यानी कि आपको y को n टाइम्स डिफरेंशिएट करना है। N प्लस वन का मतलब है कि आपको y को n plus one times differentiate करना है। N प्लस टू का मतलब है y को आपको n plus two times differentiate करना है। तो देखिए अभी तक तो n टाइम्स तक डिफरेंशिएशन हो रहा था, ये n से आगे चला गया है, n plus two, n plus three, है ना, टू तक ही रहेगा, थ्री तक नहीं जाएगा। तो इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो इसको भी एक बार समझ लेते हैं। इधर ध्यान दीजिए बोर्ड पे, देखिए कैसे करेंगे डिफरेंशिएशन। देखो एक बात बताइए, सिंपल सी बात है, अगर मान लीजिए आपसे कहा जाए कि किसी फंक्शन को आपको सेवन टाइम्स डिफरेंशिएट करना है, कितने बार डिफरेंशिएट करना है, सेवन टाइम्स, और आपने उसको ऑलरेडी दो बार आप डिफरेंशिएट कर चुके हैं, तो अगर आप ऑलरेडी दो बार डिफरेंशिएट कर चुके हैं तो आपको सेवन टाइम्स डिफरेंशिएट करने के लिए उसको कितनी बार और डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, फाइव टाइम्स और करना पड़ेगा। तो यहां पर कुछ वैसा ही है, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपने देखिए आपने किसी फंक्शन को किसी फंक्शन को एन टाइम्स डिफरेंशिएट करना है, कितनी बार डिफरेंशिएट करना है, एन टाइम। उससे पहले आपने उसको एक बार भी डिफरेंशिएट नहीं किया, एक बार भी डिफरेंशिएट नहीं किया। देखिए आपने एक बार भी डिफरेंशिएट नहीं किया, मतलब जीरो टाइम्स डिफरेंशिएट किया, ओरिजिनल फंक्शन है हमारे पास, उसको आपको डिफरेंशिएट करना है एन टाइम्स। कितनी बार डिफरेंशिएट करना है, एन टाइम्स, तो ये वाई एन हो गया, ठीक। लेकिन अगर आप ऑलरेडी उस फंक्शन को एक बार डिफरेंशिएट कर चुके हैं, एक बार डिफरेंशिएट कर चुके हैं और उसके बाद फिर से आप उसको एन टाइम्स डिफरेंशिएट करते हैं, फिर से उसको आप एन टाइम्स डिफरेंशिएट करते हैं, तो आप कहां पहुंच जाएंगे, आप पहुंच जाएंगे वाई एन प्लस वन पे। देखिए एक बार आप ऑलरेडी डिफरेंशिएट कर चुके थे, फिर भी आपने उसको एन बार डिफरेंशिएट किया, तो इसका मतलब वो n plus one times differentiate हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आपने, आपको मान लीजिए n plus two times, two times आप उसको देखिए, आप उसको दो बार ऑलरेडी डिफरेंशिएट कर चुके हैं, फिर भी उसको आप उसके बाद एन टाइम्स डिफरेंशिएट कर रहे हैं, तो इसका मतलब वो फंक्शन कितने बार डिफरेंशिएट हो जाएगा, y n plus two times.
तो इस मेथड को समझिए क्या है। अगर देखिए सिंपल सी बात है, अगर आपने किसी फंक्शन को n plus two time differentiate करना है तो पहले एक काम करिए, उसको दो बार डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, ठीक है ना, डायरेक्टली सिंपल मेथड से जो हम क्लास ट्वेल्थ तक करते आए हैं, दो बार डिफ्रेंशिएट कर दीजिए और दो बार डिफ्रेंशिएट करने के बाद उसको Leibniz Theorem से n times differentiate करिए, तो आपके पास y n plus two आ जाएगा, ठीक है। N plus one कैसे आएगा? आपको अगर n plus one चाहिए तो आप उसको पहले एक बार डिफ्रेंशिएट कर दीजिए डायरेक्टली, फिर उसके बाद Leibniz Theorem से उसको n times differentiate कर दीजिए। और अगर आपको y n चाहिए तो y n में तो आपको डायरेक्टली ही Leibniz Theorem लगा देनी है और n times differentiate कर देना है। तो ये जो मैं, ये जो तरीका है इसको हमें यहाँ यूज करना है और इसी का यूज करके हमें इस क्वेश्चन को क्या करना है, सॉल्व करना है। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए तो हमारे पास फंक्शन है y equal to e की पावर tan inverse x। अब इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं, है ना, तो इसको पहले हमें डायरेक्टली डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा क्योंकि हमें y n plus two चाहिए। तो दो बार इसको डायरेक्टली डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, दो बार पहले डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, उसके बाद n times differentiate करेंगे with the help of Leibniz theorem. तो देखिए पहले दो बार डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं मैं, क्या आएगा ध्यान दीजिए। फर्स्ट टाइम जब मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा y one आएगा और e की पावर tan inverse x का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा आप अच्छे से जानते हैं, e की पावर x का डिफ्रेंशिएशन e की पावर x ही होता है। तो पहले तो e की पावर tan inverse x का डिफ्रेंशिएशन e की पावर tan inverse x ही होगा। उसके बाद अभी तो आपने e का किया है तो e का तो हो गया, e की पावर tan inverse x ही आएगा, लेकिन अब आप मल्टीप्लाई में tan inverse x का भी डिफ्रेंशिएशन करेंगे और tan inverse x का डिफ्रेंशिएशन होता है one upon one plus x square. बोलिए सबको मालूम है one upon one plus x square. देखो सॉल्यूशन दिखने लग गया, अगर आप ध्यान दें वन प्लस एक्स स्क्वायर आ रहा है वहां पर तो आपको आंसर दिखने लग जाएगा अगर आप सही डायरेक्शन में जाएंगे तो, ठीक है। चलिए एक बार डिफ्रेंशिएट हो गया, अब क्या करना है, देखिए जो वन प्लस एक्स स्क्वायर है इसको आप लेफ्ट साइड में ले आइए। देखिए जब भी इस तरह के क्वेश्चन प्रूव करने हो या Leibniz Theorem जब अप्लाई करनी हो तो जो हमारे पास डिनोमिनेटर में होता है हमारी कोशिश यही रहती है कि हम उसको न्यूमरेटर में लेके जाएं। कैसे? क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो आप इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, one plus x square y one is equal to e की पावर tan inverse x. तो ये मेरे पास आ गया। अब इसको आगे देखो, आगे कैसे बढ़ाएंगे। अगर आप ध्यान दें ये जो e की पावर tan inverse x है इसकी वैल्यू तो y ही है, इसकी वैल्यू क्या है y, तो इसकी जगह y put कर दो, आसान हो जाएगा। तो अब हमारे पास नेक्स्ट टर्म क्या आ जाएगी, one plus x square y one is equal to y. बोलो ये स्टेप समझ में आ गया। हमने e की पावर tan inverse x की जगह क्या पुट कर दिया, y put कर दिया।
ठीक है, हमने पुट कर दिया y। अब क्या करेंगे, एक बार और डिफरेंशिएट करेंगे डायरेक्टली, एक बार और करेंगे क्योंकि हमें लाना n प्लस टू। तो n प्लस टू तभी आएगा जब मैं फंक्शन को पहले दो बार डिफरेंशिएट कर दूं और उसके बाद उसको n टाइम्स डिफरेंशिएट करूं बाय Leibniz Theorem. चलिए, तो अब इसमें देखो लेफ्ट साइड में अगर आप ध्यान दें तो लेफ्ट साइड में यहाँ पर दो फंक्शन है आपके पास, तो आपको प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा? प्रोडक्ट रूल। तो प्रोडक्ट रूल देखिए, प्रोडक्ट रूल क्या होता है, पहले को ऐसे ही छोड़ दो, वन प्लस एक्स स्क्वायर, और सेकंड वाले का डिफरेंशिएशन, तो वाई वन का एक, देखिए वाई वन का डिफरेंशिएशन करेंगे तो वाई टू हो जाएगा दो बार, y two is equal to, sorry हाँ अभी हमने पहले को ऐसे ही रखा, दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस, अब दूसरे को ऐसे ही रखो और पहले वाले का डिफरेंशिएशन, पहला वाला क्या है वन प्लस एक्स स्क्वायर, और वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन वन का जीरो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो यहां पर आ जाएगा टू एक्स, कितना आ जाएगा टू एक्स। तो ये इधर लेफ्ट साइड का डिफरेंशिएशन हो गया, राइट साइड में y का डिफरेंशिएशन करोगे तो वाई वन आ जाएगा, y का करोगे dy by D x आ जाएगा, तो dy by D x क्या होता है वाई वन। इसको अब थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, दो बार डिफरेंशिएशन हो चुका है, तो one plus x square y two, अब यहां पर देखो ये भी वाई वन है, ये भी वाई वन है, तो दोनों को एक साइड कर लेते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा two x y one, two x y one minus y one is equal to zero, is equal to zero. और फाइनली हमारे पास जो एक्सप्रेशन आएगा, देखिए फाइनली क्या आ जाएगा, one plus x square y two plus, इसमें से मैं वाई वन को कॉमन ले लेता हूं, तो ये हमारे पास बचेगा two x minus one y one is equal to में जीरो। तो ये हमारे पास फाइनली एक एक्सप्रेशन आ गया, ठीक है, जिसमें हमें one plus x square y two plus two x minus one y one equal to zero मिल गया। अब हमें इसको आगे सॉल्व करना है, तो आगे सॉल्व करने के लिए मैं इस एक्सप्रेशन को, अ, नेक्स्ट स्लाइड पे लिख लेता हूं। देखिए वन प्लस, देखिए एक्सप्रेशन है one plus x square y two, तो one, one plus x square y two plus one plus x square y two plus two x minus one y one, two x minus one y one is equal to zero, two x minus one y one equal to में जीरो, ये हमारे पास आ गया। अब यहां पर अप्लाई करेंगे Leibniz Theorem. Now apply Leibniz Theorem. अब क्या करना है, अप्लाई करना है Leibniz Theorem को। क्यों करना है, क्योंकि हम इसको दो बार डिफरेंशिएट कर चुके हैं। अप्लाई Leibniz Theorem Apply Leibniz theorem, ठीक है, अप्लाई Leibniz Theorem. अब मैं यहाँ पर Leibniz Theorem को अप्लाई कर रहा हूं, थोड़ा ध्यान दीजिए। देखिए अब Leibniz Theorem कैसे अप्लाई करेंगे ये भी इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पर हमारे पास ये है फर्स्ट टर्म, ये है सेकंड टर्म और उधर जीरो है। तो आप दोनों में पहले इसमें Leibniz Theorem लगाएंगे और इसमें भी लगाएंगे। देखिए Leibniz Theorem कब अप्लाई होती है, जब दो फंक्शन प्रोडक्ट में हो, और आपको यहाँ दो फंक्शन प्रोडक्ट में दिखाई दे रहे हैं, एक वन प्लस एक्स स्क्वायर और वाई टू, एक तो ये है, यानी कि यहाँ पर Leibniz Theorem लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पर भी दो फंक्शन मल्टीप्लाई में है तो यहाँ भी Leibniz Theorem लगाएंगे। तो हमें दोनों जगह Leibniz Theorem लगानी है, ध्यान देना। चलिए तो देखिए क्या होगी Leibniz Theorem, उसको यूज कैसे करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए। अब आप लोग देखिए, पहले मैं इधर राइट साइड में लिख देता हूं Leibniz Theorem का स्टेटमेंट क्या होता है, N C zero U N V plus N C one U N minus one और V one plus N C two U N minus two, N minus two और we to. अब इसमें आप ध्यान दें, देखिए इसमें किसको u लेना है और किसको v लेना है ये भी इंपॉर्टेंट है कि किसको u लेना है और किसको v लेना है। लेने के लिए किसी को भी ले सकते हैं, लेकिन कैलकुलेशन आसान हो इसके लिए हमें पहले ये चीज समझना होगा कि किसको u लेना चाहिए और किसको नहीं लेना चाहिए। जैसे अगर यहां पर आप ध्यान दें तो u को हम n times क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। देखिए शुरू में u n आ रहा है, यानी कि u को n times differentiate करना है, तो एक काम करिए आप उसको u लीजिए जिसको आपको n टाइम्स डिफ्रेंशिएट करना है। जैसे आपको यहाँ y2 है, y2 को आप n टाइम डिफ्रेंशिएट करेंगे तभी तो आपके पास n प्लस टू आएगा। तो हम यहां पर u किसको लेंगे, y2 को, और v किसको लेंगे, x1 को। V किसको लेंगे, x1 को। तो अब ध्यान दीजिए मैं Leibniz Theorem में ये वैल्यूज पुट करने जा रहा हूं। देखिए तो apply Leibniz Theorem N C zero, देखिए क्या आएगा, N C zero U N, U N मतलब u हमने लिया y2 को, और जब मैं y2 को n टाइम्स डिफ्रेंशिएट करूंगा तो ये मेरे पास आ जाएगा y n प्लस टू। बोलो ये बात समझ में आ गई। देखिए मैंने u किसको कंसीडर किया है, u हमने कंसीडर किया है, देखो u हमने कंसीडर किया है इसको और v कंसीडर किया है इसको, ठीक है, ध्यान देना u इसको और v इसको कंसीडर किया है। चलिए तो N C zero U, U को n टाइम्स डिफ्रेंशिएट करना था, तो u हमारे पास y2 है, तो y2 का n टाइम्स डिफ्रेंशिएशन हो गया n प्लस टू। अब v, v को ऐसे ही लिखेंगे, v क्या है हमारे पास, one plus x square, one plus x square, देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर। चलिए तो N C zero Y N plus two और one plus x square V को हमने ऐसा ही लिख दिया। फर्स्ट टर्म हमारी कंप्लीट होगी, देखिए फर्स्ट टर्म कंप्लीट हो गई हमारी। अब सेकंड टर्म पे चलते हैं, सेकंड टर्म प्लस, ध्यान रखना अभी हम इसी का प्रोडक्ट कर रहे हैं, उसका नहीं, उसमें दोबारा Leibniz Theorem लगाएंगे। अभी पहले वाले पार्ट में Leibniz Theorem लगा रहा हूं मैं, N C one N C one U n minus one. देखिए यू एन माइनस वन का मतलब क्या है कि अब y को आपको n टाइम्स नहीं, n minus one times differentiate करना है, यानी कि डिफ्रेंशिएशन एक बार कम हो गया। देखो सीधी सी बात है, यहाँ अगर y n प्लस टू है तो यहाँ पर y n प्लस वन आएगा, एक कम हो जाएगा ना। देखिए एक बार डिफ्रेंशिएशन कम हो रहा है, ये अगर n टाइम्स है तो वो n माइनस वन टाइम्स है, तो अगर ये n प्लस टू टाइम्स है तो वो n प्लस वन टाइम्स होगा। उसके बाद v1 यानी कि v, v किसको माना हमने, v ये पहला वाला पार्ट है वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर को आप एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या आएगा, वन का जीरो और एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा इन टू में टू एक्स। बोलो क्लियर हो गया सबको? अब आगे देखो, चलिए तो, अ, सेकेंड टर्म भी हमारी पूरी हो गई, सेकेंड टर्म कंप्लीट हो गई। अब चलते हैं थर्ड टर्म पे। थर्ड टर्म क्या है, N C two, N C two U, U मतलब y, कितनी बार डिफ्रेंशिएट करना है, n माइनस टू, यानी कि एक बार और कम कर दो तो ये y n आएगा। देखिए कम होता जा रहा है, y n plus two, n plus one, n, क्योंकि यहाँ कम होते जा रहा है। अच्छा अब हमें किसका डिफ्रेंशिएशन करना है, ध्यान दीजिएगा, v का डिफ्रेंशिएशन करना है दो बार, v का डिफ्रेंशिएशन करना है दो बार। अगर आप वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन, ये हमारे पास v है, अगर आप इसको दो बार डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो देखिए इसको दो बार डिफ्रेंशिएशन करने पे क्या आएगा, वन का जीरो हो जाएगा प्लस टू एक्स, ये एक बार हुआ, एक बार और करोगे तो ये, अ, टू एक्स का आ जाएगा टू, तो हमारा डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा टू टाइम्स, डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा टू टाइम्स, सिंपल। चलिए तो मेरे ख्याल से कंप्लीट हो गया। अब इसके आगे हम जा नहीं सकते, इसके आगे हम जा नहीं सकते, क्यों? क्योंकि अगली टर्म आएगी v three, N C two U N minus three V three, और वी थ्री आ जाएगा जीरो, क्योंकि अगर आप एक्स स्क्वायर को तीन बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो जीरो वैल्यू आएगी, तो आगे की जितनी भी टर्म होंगी वो सब जीरो होंगी, इसलिए हम आगे नहीं लिख रहे। एनसीएन जो लास्ट टर्म होती है वो भी जीरो होगी, इसलिए उसको भी नहीं लिखेंगे। तो ये आसान हो गया, हमें केवल तीन ही टर्म लिखनी थी, हमने तीनों टर्म्स लिख दी। ठीक, now apply Leibniz theorem in second part, इसमें भी अप्लाई करना, यहाँ भी दो फंक्शन प्रोडक्ट में है, तो चलिए यहाँ पर भी अप्लाई करते हैं। प्लस ध्यान दीजिए जरा, यहाँ पर भी मैं y1 को मानूँगा u और टू एक्स माइनस वन को मानेंगे v, तो क्या आ जाएगा एन सी जीरो यू, अच्छा u की जगह क्या लिखना है, u हमारे पास y1 है, तो y1 का डिफ्रेंशिएशन n टाइम्स करेंगे तो n प्लस वन आ जाएगा, और v, v को एज इट इज लिखेंगे जो कि हमारे पास है two x minus one, two x minus one. उसके बाद प्लस N C one Y. अब देखो y को कितनी बार डिफ्रेंशिएट करना, एक बार कम कर दो, यहाँ पर n प्लस वन था तो यहाँ पर n टाइम्स होगा। और v, v का डिफ्रेंशिएशन करना हमें एक बार, अगर आप टू एक्स माइनस वन का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, अगर आप टू एक्स माइनस वन का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू एक्स का टू आ जाएगा और वन का जीरो आ जाएगा, तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा टू, ठीक, और इक्वल टू में आ जाएगा जीरो। नाउ हमारी Leibniz Theorem जो है वो अप्लाई हो चुकी है। आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे Leibniz Theorem को यूज करना है, बहुत ही आसान है, ठीक है। चलिए अब बस हमें इसको सिंप्लीफाई करना है। तो देखिए सिंप्लीफाई करके क्या आएगा, ध्यान दीजिए इधर, इसको वन प्लस एक्स स्क्वायर को मैं पहले लिख लेता हूं, one plus x square y n plus two. अच्छा N C zero, N C zero की वैल्यू वन होती है, तो मैंने यहाँ पर एन सी जीरो को हटा दिया, उसकी जगह वन आ गया, वन को लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक। प्लस यहां पर देखिए एन सी एन की वैल्यू एन होती है और ये टू एक्स है, तो देखिए एन और टू एक्स यानी कि टू एन एक्स हो जाएगा और वाई एन प्लस वन आ जाएगा। आगे चले, N C two, N C two की वैल्यू होती है n into n minus one upon two. देखिए डायरेक्ट याद रखने से कितना आसान हो गया है, n into n minus one upon two और into y n into two, और यहां पर टू से टू कट गया। और आगे चले N C zero again one, और ये हमारे पास आ गया two x minus one y n plus one plus, और आगे चले तो N C one, N C one again n, तो एन और टू भी है हमारे पास, तो टू एन और y n is equal to में जीरो। नेक्स्ट स्टेप देखें, आ, हमारे पास थोड़ा और सिंप्लीफाई करके लिखते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, one plus x square y n plus two plus two n x y n plus one plus, अब यहां पर देखिए प्लस हमारे पास n into n minus one, हाँ n into n minus one y n है, plus two x minus one y n plus one है और two n y n is equal to zero है। अब देखिए क्या करना है आपको, देखिए y n plus one ही, वन, एन प्लस वन वाली हमारे पास दो टर्म है, वाई एन प्लस वन की हमारे पास दो टर्म है, इन दोनों को एक साथ लिखेंगे और इनमें से जो कॉमन आ रहा हो वो कॉमन ले लेंगे। उसके बाद हमारे पास वाई एन की भी दो टर्म्स हैं, इन दोनों टर्म्स में से भी जो कॉमन आ रहा है उसको कॉमन ले लेंगे और लिख देंगे। तो देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, one plus x square Y n plus two plus, अब ध्यान दीजिए y n plus one, y n plus one दोनों में कॉमन आ रहा है, तो मैं वाई एन प्लस वन को कॉमन ले लेता हूं। तो कॉमन लेने के बाद देखिए आपके पास क्या बचेगा, two n x minus plus two n, sorry two n नहीं है, देखिए यहां ध्यान दीजिए two x, two x minus one ये हमारे पास आ जाएगा, टू एक्स माइनस वन और बाहर आ जाएगा y n plus one, y n plus one plus. अब देखो इन दोनों में से देखो वाई एन कॉमन आ रहा है, तो वाई एन को कॉमन लेने के बाद हमारे पास क्या बचेगा, यहां बचेगा एन, एन माइनस वन और वहां बचेगा टू एन, और ये आ जाएगा वाई एन इक्वल टू में जीरो। अब इसके बाद देखें नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा, देखो थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखें इसको, तो one plus x square y n plus two y n plus two plus, देखो यहां पर इन दोनों में से अगर आपको जो प्रूव करना है उस पर भी थोड़ा ध्यान देते हैं, हमें two n plus two x minus one करना है, अच्छा एक्स कॉमन लेना हमें, ठीक, तो टू एक्स टू एन इसमें से एक्स को कॉमन ले लेंगे, इन दोनों में एक्स को कॉमन ले लेंगे, इन दोनों में, तो क्या आ जाएगा two n plus two x minus one y n plus one, ठीक। आगे देखो नेक्स्ट, अगर आप यहां पर ध्यान दें, इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे, इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे देखो क्या आएगा, मैं साइड में सिंप्लीफाई कर देता हूं, देखो एन एन माइनस वन और प्लस टू एन, तो ये आ जाएगा आपके पास n square minus n plus two n, यानी कि यहां से आपके पास क्या बचेगा, एन स्क्वायर प्लस एन बचेगा, एन स्क्वायर प्लस एन ये बचेगा आपके पास एन स्क्वायर प्लस एन, और इसमें से अगर आप एन कॉमन ले लें तो आपके पास बचेगा n into n plus one, यानी कि ये जो ब्रैकेट में लिखा है ये n into n plus one है। तो अब हमें जो प्रूफ करना है उसमें देखते हैं, उसमें भी क्या यही है, हाँ, y n into n plus one है, ठीक। तो अब आप ये जो साइड में मैंने सिंप्लीफिकेशन किया है इसी से हमारे पास आ गया एन और n plus one y n is equal to zero. तो ये हमारा फाइनली हमें रिजल्ट मिल गया जो हमें प्रूव करना था, तो हमारा वो क्या हो गया, प्रूफ हो गया, ठीक है, हेंस प्रूफ, हेंस। तो यही हमें प्रूव करना था। देखिए one plus x square y n plus two, one plus x square y n plus two, two n plus two x minus one, two n plus two x minus one, y n plus one और n into n plus one y n equal to में जीरो। तो ये हमारा कंप्लीटली इसका एक सॉल्यूशन हो गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है।
अब हम देखते हैं next question. Now y equal to e की power m sine inverse x, so that, बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही क्वेश्चन है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है इसमें, है ना। चलिए करते हैं एक बार और। देखिए क्या है क्वेश्चन, y equal to e की पावर m sine inverse x, और ये हमें शो करना है, ठीक। तो इसको क्या करेंगे, m प्लस टू टाइम्स यहां भी लेना हमें, तो पहले हमें डायरेक्टली दो बार डिफ्रेंशिएट करना होगा, तो मैं इसको डायरेक्टली पहले दो बार डिफ्रेंशिएट कर देता हूं। तो सबसे पहले y1 को कैलकुलेट करेंगे, कितना आएगा y1, देखिए डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो e की power m sine inverse x ऐसे ही रहेगा, e की पावर x का डिफ्रेंशिएशन e की पावर x ही होता है। अब चेन रूल लगाएंगे और चेन रूल के according m sine inverse x का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, और m sine inverse x का डिफ्रेंशिएशन होता है m तो ऐसे ही आ जाएगा, साइन इनवर्स x का होगा, साइन इनवर्स x का होता है one upon under root one minus x square. देखिए साइन इनवर्स x, मैं बेसिक्स फॉर्मूलों में ये फॉर्मूला भी मैं आपको लिखवा चुका था, differentiation of sine inverse x is equal to one upon under root में one minus x square, one minus x square. और देखो आपको सॉल्यूशन दिखाई देने लगा होगा जैसे ही वन माइनस एक्स स्क्वायर आया, ठीक है। चलिए तो ये हमारे पास आ गया। अब यहां से देखो, यहां पर फिर आप दोबारा से ध्यान दें, यहां पर अगर आप दोबारा से ध्यान दें तो ये चीज देखिए, वापस क्वेश्चन ही तो आ गया। तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, y one is equal to m into y upon under root में one minus x square, under root में वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब हाँ, ये जो हमारे पास नीचे लिखा है अंडर रूट में, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे, क्योंकि हमें डिनोमिनेटर में कुछ नहीं चाहिए। देखिए Leibniz Theorem के क्वेश्चन जब भी हम कर रहे हैं, अगर हमारे पास कुछ डिनोमिनेटर में आ रहा है तो हम उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके दूसरी साइड में ले जाएंगे। तो इसको मैं अगर लेफ्ट साइड में मल्टीप्लाई करूं तो under root, under root one minus, देखिए अंडर रूट में one minus x square into y one is equal to m y, m y, ये हमारे पास आ जाएगा। अब क्या करेंगे, देखिए या तो इसको पहले स्क्वायर कर दीजिए या डायरेक्टली एक बार और डिफ्रेंशिएट ही कर दीजिए पहले, दोनों में से कुछ भी कर सकते हैं। या तो डायरेक्टली डिफ्रेंशिएट करें या पहले स्क्वायर करें और बाद में डिफ्रेंशिएट करें, दोनों ऑप्शन, दोनों ऑप्शन सेम है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है, कैसे भी कर सकते हैं। तो मैं इसमें पहले क्या कर रहा हूं, squaring both side, squaring both side. आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं, ठीक है, तो स्क्वायरिंग करेंगे तो रूट हट जाएगा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, one minus x square into y one का हो जाएगा square is equal to m square और Y स्क्वायर। अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट, अब डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको, तो हमने इसको दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया, दोनों तरफ क्या कर दिया, इसमें स्क्वायरिंग कर दी। Now differentiate, हाँ इसको अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, again differentiate, again differentiate with respect to x. तो चलिए एक बार और डिफ्रेंशिएट करते हैं, है ना। तो जब भी हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो हम देखिए इस तरह से लिख देते हैं again differentiate with respect to x. चलिए अब इसको डिफ्रेंशिएट करना एक बार और इस लाइन को, तो क्या आएगा, देखो यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, one minus x square into y one. तो पहले हम क्या करेंगे, पहले फंक्शन को ऐसे ही रखेंगे वन माइनस एक्स स्क्वायर और दूसरे फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन करेंगे जो वाई वन स्क्वायर है। तो देखिए वाई वन स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, two y one y two. देखिए पहले आप वाई वन स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, वाई वन स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन ध्यान दीजिएगा, वाई वन स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन होता है टू वाई वन। अब टू इंटू वाई वन आ गया, एक पावर कम हो गई, लेकिन आप विद रेस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं तो एक बार और y का डिफरेंशिएशन, वाई वन का डिफ्रेंशिएशन होगा तो ये वाई टू आ जाएगा। तो यहाँ पर two y one y two आ गया हमारे पास। आगे देखो प्लस, अभी फर्स्ट हमने ऐसे ही छोड़ा था, दूसरे का डिफ्रेंशिएशन किया, अब दूसरे को ऐसे ही छोड़ेंगे और पहले वाले का डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो देखिए फर्स्ट वाले का डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा वन का जीरो और एक्स स्क्वायर का minus two x, minus two x. तो ये हमारा लेफ्ट साइड का डिफ्रेंशिएशन कंप्लीट हो गया। अच्छा सेकंड वाई वन स्क्वायर है, वाई वन स्क्वायर है, ठीक है। चलिए अब हम राइट साइड में चलते हैं। तो राइट साइड में चलते हैं तो राइट साइड में क्या है, Y स्क्वायर है। तो इसका अगर हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे देखिए क्या आ जाएगा, two m square, y square का टू मल्टीप्लाई में आएगा और वाई वन। देखिए Y स्क्वायर का differentiation two y y one, two y y one, एक मिनट, हाँ एम तो हमारे पास ऐसे ही है, m square into y square का two y y one, two y y one. चलिए अब देखिए क्या करना है, हाँ इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। तो हमारे पास देखिए क्या आ जाएगा, one minus x square two y one y two plus, plus नहीं माइनस आ जाएगा, तो minus two x y one square is equal to two m square y y one. अब इसमें अगर आप ध्यान दें तो देखो टू वाई वन यहाँ भी है, टू वाई वन यहाँ भी है, टू वाई वन यहाँ भी है, तो इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, जो कॉमन फैक्टर है उसको कैंसिल आउट कर देते हैं। तो इसको क्या करें, टू वाई वन स्क्वायर से, टू वाई वन से आप क्या कर दें, डिवाइड, टू वाई वन से इसको डिवाइड कर दें या टू वाई वन को कॉमन ले लें। तो देखिए मैं टू वाई वन को कॉमन ले लेता हूं, तो अंदर क्या बचेगा, one minus x square y two minus, देखिए यहाँ से टू भी कॉमन आ गया, वाई वन भी, तो यहाँ से बचा x y one is equal to, यहाँ से भी मैं टू वाई वन अलग कर लेता हूँ तो मेरे पास क्या बचेगा, एम स्क्वायर वाई बचेगा, और ये टू वाई वन से two y one cancel out हो गया। तो हमारे पास फाइनली जो फंक्शन आ गया वो है one minus x square y two minus x y one is equal to m square y. अब हमें इसमें अप्लाई करना है Leibniz Theorem. क्या अप्लाई करना है, Leibniz Theorem को अब हमें यहाँ अप्लाई करना है। चलिए तो अब हम इसमें Leibniz Theorem को अप्लाई करते हैं और देखते हैं कि क्या है। चलिए apply Leibniz Theorem, apply Leibniz Theorem. तो Leibniz Theorem को अप्लाई करते हैं, देखिए कितना आ जाएगा, ध्यान दें, पहले इस वाली टर्म में Leibniz Theorem को अप्लाई करेंगे, उसके बाद इसमें अप्लाई करेंगे और उसके बाद इसमें अप्लाई करेंगे, ठीक है। अब वहाँ पर तो एक ही वेरिएबल है तो अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, इन्हीं दो में अप्लाई करना है Leibniz Theorem को। तो इस वाले में अप्लाई करते हैं Leibniz Theorem, तो देखिए क्या आ जाएगा Leibniz Theorem के बाद हमारे पास आंसर, उस पर ध्यान देते हैं। चलिए हाँ, तो यहाँ पर देखिए इसमें Leibniz Theorem लगाएँगे तो क्या आएगा first term N C zero, मैं यहाँ पर एक बार लिख देता हूँ आपके लिए, अ, या नेक्स्ट स्लाइड पे ही चलते हैं क्योंकि यहाँ पर हमारे पास आ नहीं पाएगा। One minus x square y two, one minus x square, चलिए तो one minus x square y two, one minus x square y two, उसके बाद है minus x y one, minus x y one is equal to m y, m square y, m square y. इसमें हमें Leibniz Theorem को अप्लाई करना है। इसमें हमें क्या करना है, one minus x square y two minus x y one और एम स्क्वायर वाई। इसमें हम Leibniz Theorem को अप्लाई करते हैं। देखिए one minus x square y two, यही है। चलिए one minus x square y two minus x y one square m square y. अब now apply Leibniz Theorem, apply Leibniz Theorem. तो यहाँ पर हम इसमें अब अप्लाई करते हैं Leibniz Theorem को। देखिए अप्लाई Leibniz Theorem, देखिए क्या आएगा Leibniz Theorem को अप्लाई करके, ध्यान दीजिए इधर जल्दी से। चलिए देखिए, तो पहले इसमें अप्लाई करेंगे फिर इसमें अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे, मैं इधर लिख देता हूँ Leibniz Theorem क्या होती है, N C zero U N V plus N C one U N minus one V one plus N C two U N minus two V two. देखिए we to तक ही काम चल जाता है जनरली मैक्सिमम क्वेश्चन में, या नहीं चलता तो हम फिर लास्ट वाली टर्म निकाल लेते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखिए N C zero, N C zero, तो यहाँ पर मेरे पास आ गया एन सी जीरो। उसके बाद यू, यू किसको मानना मैं आपको बता चुका हूँ, यू उसको मानना है जिसको आपको एन टाइम डिफ्रेंशिएट करना है, वो करना हमें y को। तो y हो गया हमारा u, तो देखिए y, y2 पहले से ही है, अगर आप y2 को n टाइम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो y n प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद v, v हमारे पास जो बचा हुआ फंक्शन है that is one minus x square, now plus, अब आगे चले N C one, N C one U N minus one, यानी कि y को आपको डिफ्रेंशिएट करना है n माइनस वन टाइम्स, एक बार कम करना है तो एक बार कम कर दीजिए तो y n प्लस वन आ जाएगा। उसके बाद हाँ, अब आपको v को डिफ्रेंशिएट करना वन टाइम, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन माइनस टू एक्स आएगा, plus third term, third term N C two, N C two U, U हमारे पास अब इस बार आ जाएगा वाई एन, वाई एन और माइनस टू एक्स। देखिए माइनस टू एक्स को एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस टू आएगा, माइनस टू आ जाएगा। तो ये हमारी फर्स्ट टर्म का डिफ्रेंशिएशन हो चुका है। अब हम चलते हैं सेकंड टर्म के डिफ्रेंशिएशन पे। सेकंड टर्म में फिर से हमें Leibniz Theorem को अप्लाई करना है और सेकंड टर्म जो है हमारे पास वो माइनस में है, तो Leibniz Theorem को अप्लाई करेंगे, देखिए कितना आ जाएगा, ध्यान दीजिए N C zero, N C zero U, U हमारे पास यहाँ पर वाई वन है, तो वाई वन को अगर आप एन टाइम्स डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वाई एन प्लस वन हो जाएगा, और उसके बाद हमारे पास वी वन, वी वन मतलब x plus N C one Y. देखिए y इस बार आपको डिफ्रेंशिएट करना है एक बार कम, यानी कि पहले वाई एन प्लस वन था तो इस बार वाई एन आ जाएगा। और हाँ, अब यहाँ पर एक्स, देखिए एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे एक बार तो आपके पास आएगा वन, तो ये हमारे पास कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं राइट साइड में। राइट साइड में हमारे पास एम स्क्वायर तो है कांस्टेंट। अब देखिए एम स्क्वायर कांस्टेंट है, वहाँ Leibniz Theorem नहीं लगानी क्योंकि एक ही वेरिएबल है वाई, एक ही फंक्शन है, तो y को अगर आप एन टाइम्स डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वाई एन ही आ जाएगा। अब बस हमें इसको सिंप्लीफाई करना है, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है और हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो इसको देखिए थोड़ा simplify, N C zero one होता है, एन सी जीरो कितना है वन, तो इन सब की वैल्यू पुट करें वन, तो यहाँ पर ये तो वन हो जाएगा, one minus x square y n plus two, ये फर्स्ट टर्म आ गई। प्लस इधर ध्यान दे एन सी वन की वैल्यू एन होती है और एन सी वन एन, और यहाँ पर माइनस टू एक्स है तो माइनस आ जाएगा, minus two n x y n plus one. आगे चलें, यहाँ पर फिर से माइनस है तो माइनस एन सी टू की वैल्यू होती है n into n minus one upon two और वाई एन इंटू टू। ठीक, चलिए आगे देखें, माइनस इसको जरा सिंप्लीफाई करें तो यहाँ पर एन सी जीरो वन हो जाएगा तो x y n plus one, minus sign अंदर जाएगा तो minus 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 plus minus आएगा फिर से, एन सी वन की value n into y n is equal to m square y n, ये हमारे पास आ जाएगा राइट साइड में। चलिए अब इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, और और सिंप्लीफाई कैसे करना है, एन प्लस टू की तो हमारे पास एक ही टर्म है, लेकिन अगर हम ध्यान दें, अगर हम ध्यान दें तो हमारे पास एन प्लस वन की दो टर्म्स हैं, एक ये रही और एक ये रही, इन दोनों को मर्ज करेंगे। वाई एन की भी दो टर्म्स हैं, एक ये है और एक ये है और एक इधर भी है, तीन टर्म्स हैं, तीनों को एक साथ लिखेंगे, है ना, तीनों को एक साथ लिखेंगे। देखिए तो पहले एन प्लस वन को एक साथ लिख लेते हैं, तो ध्यान दीजिए कैसे लिखेंगे, वन माइनस एक्स स्क्वायर, चलिए देखिए one minus x square y n plus two, ये फर्स्ट टर्म। देखिए इन दोनों में से देखो क्या कॉमन आ रहा है, इन दोनों में से अगर आप देखें तो x भी कॉमन आ रहा है और y n plus one भी कॉमन आ रहा है और माइनस भी कॉमन आ रहा है, तो माइनस को भी कॉमन ले लेते हैं और बचेगा क्या, यहाँ बचेगा टू एन और वहाँ बचेगा प्लस वन और वाई एन प्लस वन हमारे पास एक टर्म आ जाएगी। देखिए अगर हम अब जो हमें प्रूव करना है उसमें देखें second term two n plus one x y n plus one, तो क्या यही आ रहा है? हाँ यही आ रहा है, एक्स छोड़ दिया मैंने तो एक्स को भी लिखेंगे x y n plus one. ठीक, तो हमारा सेकंड पार्ट आ गया। अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, देखिए अब हमें मर्ज करना है इन को, इनको एक साथ लिख लेते हैं पहले, तो देखिए कितना आ जाएगा, माइनस ये टू से टू को काट देते हैं पहले, तो यहाँ होगा हमारे पास n n minus one y n minus n y n और minus m square y n is equal to zero. बस इसको और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है हमें, ये पार्ट को सिंप्लीफाई कर देना है। देखिए तो one minus x square y n plus two One minus x square y n plus two minus two n plus one x y n plus one minus, इनमें से सभी में से मैं माइनस को और वाई एन को कॉमन ले लेता हूँ, तो माइनस कॉमन ले लेंगे, वाई एन कॉमन ले लेंगे, तो हमारे पास देखिए क्या बचेगा, n n minus one minus n minus m square is equal to y n is equal to zero. तो ये हमारे पास टर्म्स आ जाएँगी। अब इन टर्म्स में, इन टर्म्स में हमें क्या करना है, इस वाले पार्ट को सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखिए मैं थोड़ा साइड में सिंप्लीफाई कर लेता हूं इसको, देखिए कितना आएगा, इधर ध्यान दीजिए, n n minus one minus n minus m square, ये हमारे पास लिखा है। इसको मल्टीप्लाई करें, n square minus n minus n minus m square minus m square. एक यहाँ पर एन वाई एन कॉमन आ गया। प्रूफ क्या करना है, प्रूफ करना है n square plus m square, ठीक, एन स्क्वायर एम स्क्वायर। एक मिनट, हमारे पास minus m y one n y n, n square minus n, हाँ देखिए इधर ध्यान दीजिए, मैंने थोड़ा गलत लिख दिया, यहाँ पर मैंने माइनस कॉमन ले लिया तो ये दोनों साइन प्लस के होंगे, ये दोनों साइन किसके होंगे, प्लस के। तो n square minus n plus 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 plus, तो यहाँ पर एन से एन कट गया और ये मेरे पास आ गया n square plus n square plus m square, तो ये आ जाएगा फाइनली। तो हमारे पास फाइनली जो आंसर आएगा, जो रिजल्ट आएगा वो आएगा one minus x square y n plus two minus two n plus one x y n plus one minus, इसकी जगह वो आ जाएगा n square plus m square और y n is equal to zero. क्या यही प्रूव करना था हम लोगों को? देखिए यही प्रूव करना होगा। देखिए हेंस प्रूफ्ड, देखिए यही प्रूव करना था, हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली यही हमें प्रूव करना था और हमारा प्रूफ हो गया है, फाइनली हमारा रिजल्ट आ गया है। ठीक है, तो देखिए इन्हीं दो क्वेश्चन से आपको आइडिया लग गया होगा कि Leibniz Theorem से, ठीक है, क्वेश्चंस को करना कितना आसान है। ठीक, बस आपको प्रॉपर स्टेप फॉलो करने हैं और कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक और क्वेश्चन है नेक्स्ट हमारे पास, ध्यान दीजिए इस पे, देखिए क्या है।
इसको सॉल्व करते हैं, कितना आएगा? देखो, यहाँ पर y equal to x की पावर n log x है। Prove that y n plus one equal to n factorial upon x, ये हमें प्रूव करना है। तो चलिए इसको प्रूव करते हैं, कितना आ जाएगा इसका आंसर, उसको भी देख लेते हैं। देखिए y equal to question क्या है? Y equal to x की पावर n log x, ये हमारे पास क्वेश्चन है। एक और चीज इंपॉर्टेंट यहाँ पर ध्यान दें तो इस बार हमें n plus वन टाइम्स ही डिफ्रेंशिएट करना है मैक्सिमम, है ना? यानी कि हम Leibniz Theorem लगाने से पहले हम इस फंक्शन को एक बार डिफ्रेंशिएट कर लें और उसके बाद Leibniz Theorem को अप्लाई कर दें तो हमारा फाइनली रिजल्ट आ जाएगा। चलिए तो मैं इसको एक बार डिफ्रेंशिएट कर देता हूं, differentiate with respect to x। तो डिफ्रेंशिएट विद रेस्पेक्ट टू, देखिए differentiate with respect to x तो क्या आ जाएगा हमारे पास? देखिए y का differentiation y1 is equal to, यहां पर देखो दो फंक्शन है, आपको यहां पर प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा। तो चलिए प्रोडक्ट रूल लगाते हैं। फर्स्ट फंक्शन को ऐसे ही लिखते हैं एज इट इज, पहला छोड़ दिया, दूसरे का डिफरेंशिएशन log x का डिफरेंशिएशन वन अपॉन एक्स होता है प्लस, अब दूसरे को छोड़ देंगे log x को और फर्स्ट वाले का डिफरेंशिएशन करेंगे। फर्स्ट वाले का डिफरेंशिएशन होगा n इंटू एक्स की power n minus one, n into x की पावर n minus one. चलिए अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए कितना आ जाएगा, y one is equal to, यहाँ पर हमारे पास x की पावर n, एक काम करता हूं मैं नीचे एलसीएम ले लेता हूं x, क्योंकि इसको क्रॉस मल्टीप्लाई तभी कर पाएंगे जब पहले एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम लेने पे यहाँ x आ गया और ये x की पावर n प्लस, अब यहाँ ध्यान दीजिए जरा, अगर मैंने x मल्टी एलसीएम लिया तो x इधर मल्टीप्लाई होगा, तो log x into n x की power n minus one into x। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर x की पावर n माइनस वन है और यहाँ पर x की पावर वन है, दोनों को ऐड करेंगे x की पावर n आ जाएगा। तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो होगा y1 one equal to x की पावर n प्लस, देखिए ये x की पावर n हो जाएगा वापस, तो x की पावर n को मैं पहले लिख लेता हूं log x और इंटू में n भी आएगा n और अपॉन में आ जाएगा x। अब इस x को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये आ जाएगा x y one is equal to x की power n plus n times x की पावर n log x। अब यहां पर अगर आप ध्यान दें तो आपको एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर दिखाई देगी कि ये ये देखिए क्या लिखा है, ये तो क्वेश्चन ही लिखा है, तो इसकी जगह पर y पुट कर सकते हैं। तो हम अब इसकी जगह पुट करेंगे y को, ठीक है ना, इसकी जगह क्या पुट करेंगे y। देखिए कितना आ जाएगा हमारे पास, x y1 is equal to x की power n plus N Y, N Y, ये हमारे पास आ गया, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे, अब हम इसमें अप्लाई करेंगे Leibniz Theorem, ठीक। और Leibniz Theorem हमें सिर्फ एक ही जगह अप्लाई करनी पड़ेगी, क्योंकि यहीं पर हमारे पास दो फंक्शन है प्रोडक्ट में, यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी एक है, तो हमें केवल लेफ्ट में Leibniz Theorem निकालनी है, अप्लाई करनी है, राइट साइड में अप्लाई नहीं करनी होगी। तो apply Leibniz Theorem, apply Leibniz Theorem. तो चलिए अप्लाई कर देते हैं Leibniz Theorem को। और देखिए Leibniz Theorem को अप्लाई करने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा। देखिए अब डायरेक्टली यहां पर मैं लिख रहा हूं Leibniz Theorem, N C zero, देखिए u, u किसको मानेंगे, y1 को, और u का करेंगे n टाइम डिफरेंशिएशन। तो y1 का अगर आप n टाइम डिफरेंशिएशन करोगे तो आपके पास आ जाएगा y n plus one into v one, v one कितना है x प्लस, अब क्या करना है N C one, N C one, y का डिफरेंशिएशन कितनी बार करोगे, एक बार कम कर दो, n प्लस वन था तो इस बार वन, वाई एन हो जाएगा, और x का डिफरेंशिएशन हो जाएगा वन। अब इससे आगे बढ़ेगा नहीं, क्यों, क्योंकि x का दो बार डिफरेंशिएशन करेंगे जीरो आ जाएगा, तो दो ही टर्म आएंगे। नाउ इक्वल टू x की पावर n का डिफरेंशिएशन करेंगे तो कितना आएगा, देखिए सक्सेसिव इंटीग्रेशन में ये फॉर्मूला मैं आपको ड्राइव करा चुका हूं, बहुत ही आसान होता है। x की पावर n का n टाइम डिफरेंशिएशन करोगे तो n फैक्टोरियल आ जाएगा, n फैक्टोरियल है ना। अगर नहीं पता है तो वीडियो वन में मैंने बताया, पहला ही हमारा टॉपिक था x की पावर n का डिफरेंशिएशन। चलिए प्लस एन वाई वन, तो एन वाई वन, वाई का डिफरेंशिएशन वाई एन हो जाएगा, एन टाइम्स करेंगे तो ये हमारे पास फाइनली आ जाएगा। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए तो एन सी जीरो क्या होता है वन, यानी कि ये मेरे पास आ जाएगा x y n plus one plus N C one n होता है, तो ये मेरे पास आ गया n y n is equal to n factorial plus N Y N. और यहां ध्यान दीजिए ये दोनों कैंसिल आउट हो गए हैं, तो हमारे पास क्या बच गया, हमारे पास बच गया x y n plus one is equal to n factorial. और यहां से अगर मैं वाई एन प्लस वन की वैल्यू निकालूं जो कि मुझे प्रूव करना है, तो वो आ जाएगा एन फैक्टोरियल अपॉन एक्स। और यही तो प्रूव करना था, यही हमें प्रूव करना था, then hence proof, hence proof. तो सिंपल क्वेश्चन था एकदम, और इजीली जो है वो प्रूफ हो गया। चलिए अब थोड़ा सा आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब इसके बाद देखिए ये क्वेश्चन 3.4 है ना, इसको आप अपने आप बिल्कुल एज इट इज जैसे मैंने अभी तीन क्वेश्चंस कराए हैं उन्हीं के जैसा है, आप इनको एक बार ट्राई करें अपने आप, है ना। नेक्स्ट हमारे पास एक और क्वेश्चन है, तो ये दो क्वेश्चन आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ठीक, इन दोनों को आप ट्राई करें और इजीली ये दोनों क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो आज का जो हमारा Leibniz का जो फर्स्ट लेक्चर था वो कंप्लीट हो गया है। इसके बाद Leibniz Theorem के ऊपर बेस्ड और कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो कि AKTU में पूछे जाते हैं तो वो नेक्स्ट लेक्चर में आएंगे। तो तब तक के लिए थैंक यू।